डियर चिल्ड्रंस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel study with Dular में। बच्चों, ये क्लास टू का हिंदी बुक है और चैप्टर टू है। इसी तरह का एक चैप्टर आपको थ्री क्लास में मिलेगा, जो कि उसका वीडियो पहले से बना हुआ है। और फिर आपको मैं ये चैप्टर पढ़ के बतला देता हूँ और इसका क्वेश्चन आंसर मैं दे देता हूँ। तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। शिशु मंदिर की घंटी बजी, भैया बहनें सभी अपने वर्ग में आकर बैठ गए थे। आचार्य जी आए, सभी आदर से खड़े हो गए। आचार्य जी ने स्नेह से, आचार्य जी ने स्नेह के साथ बैठने का संकेत किया। सभी बैठ गए, वर्ग में शांति थी। जब आप लोग क्लास में जाते हैं, प्रार्थना होती है, उसके बाद शिक्षक आते हैं। उसी तरह से यहाँ भी बतलाया जा रहा है, जब टीचर क्लास में आते हैं तो उनके सम्मान में आप लोग खड़े हो जाते हैं। ठीक उसी तरह यहाँ बतलाया जा रहा है। आचार्य जी ने श्री राम से पूछा, कौआ के कांव कांव और मानव शिशु के आ आ उ मा मम के उच्चारण में क्या अंतर है? किसी बच्चे से सवाल किया गया तो फिर बच्चा जवाब दे रहा है, कांव कांव करना ही कौआ की बोली या भाषा है, इसका विकास नहीं होता। पर मानव शिशु द्वारा एक दो वर्णों का बोलना भाषा का आरंभ है, इसका धीरे धीरे विकास होता है। श्री राम ने उत्तर दिया। बच्चे ने यह बतलाया, कौआ जो है हमेशा कांव कांव ही बोलता रहेगा, लेकिन छोटा बच्चा जो कुछ भी बोलता है आगे चलकर फिर वह बोलना प्रारंभ करेगा। वर्ण दो प्रकार के क्यों होते हैं? भरतलाल ने पूछा। कोई बच्चा पूछ रहा है तो वर्णों के उच्चारण पर विचार करके हमने दो प्रकार के वर्णों की पहचान की है। शिक्षक यहाँ पे बतला रहे हैं। पहला, स्वर वर्ण जो स्वतंत्र होते हैं, ये व्यंजन के उच्चारण में सहायक भी होते हैं। दूसरा, व्यंजन वर्ण जो स्वर की मदद से बोले जाते हैं, ये दोनों मिलकर शब्द बनते हैं, जैसे कि क, अ, और ये देखिए यहाँ पे कला बन गया है, इतना सारा मिलने के बाद क, म, ल, कमल। ठीक है जी हाँ, हिंदी भाषा में स्वर वर्ण ग्यारह है। यहाँ पे गिन सकते हैं इलेवन वॉवेल्स, जिसको हम लोग इंग्लिश में वॉवेल्स बोलते हैं। स्वर वर्ण ग्यारह है। क्या इनके भी भेद हैं? आभा ने पूछा। कोई बच्चा फिर पूछ रहा है कि इनका क्या भेद है। हाँ, इनके भी भेद हैं। अ, ई, यू, री, ये चार ह्रस्व स्वर हैं। इनके उच्चारण में कम समय यानी एक मात्रा का समय लगता है। आ, दीर्घई, दीर्घऊ, ये तीन दीर्घ स्वर हैं। इनके उच्चारण में दो मात्रा का अर्थात दोगुना समय लगता है। जैसे आ डबल आ मिलके अ में कर आ बन गया और डबल ई मिलके अ में दुर्गही ई बन गया। इस तरह से बतलाया गया है। आगे देखते हैं। ए, आई, ओ, आओ, ये संयुक्त स्वर हैं। इनमें दो प्रकार के स्वरों का योग होता है। अ और ई मिलके ए बनता है, अ और ए मिलके ऐ बनता है। इस तरह से दिखाया गया है। अर्थात ग्यारह स्वरों में चार ह्रस्व, तीन दीर्घ और चार संयुक्त स्वर हैं। तो कुल मिला के ग्यारह हो गया।
अनुस्वार की ध्वनि नाक से निकलती है, अंग ये जो है नाक से, न की मात्रा इसमें आता है। विसर्ग का उच्चारण ह की तरह होता है, आह में ऐसा लगता है जैसे हा छुपा हुआ है, मिला हुआ है इसमें। यदि स्वर के उच्चारण में श्वास का कुछ अंश नाक से निकले तो उसे अनुनासिक कहते हैं। इसका चिन्ह चंद्रबिंदु है, जैसे कांख, खांसी, गांव, ऊंचा, चांद। व्यंजन वर्ण को भी समझा दें, उषा ने कहा। एक स्टूडेंट बोल रहा है कि व्यंजन वर्ण के बारे में बतला दीजिए। स्वर रहित व्यंजन के नीचे हलंत, इस ये जो चिन्ह है आप इसको बढ़िया से समझ लें, ज़्यादातर बच्चे इसको नहीं जानते हैं। इसको हलंत कहा जाता है। इसका मतलब होता है कि जिस लेटर पे लगाया जाता है, जिस अक्षर पे लगाया जाता है ये, वह आधा हो जाता है। हलंत लगा रहता है, जैसे क, च, आप देख रहे हैं इसको, ये बिना स्वर के है। स्वर सहित व्यंजन पूरी तरह बोला जाता है। देखो क और ये आधा का हो गया, ये ये इसमें मिल गया तो ये पूरा का हो गया। इस तरह से च हो गया और ये अ मिल गया तो पूरा च हो गया। इस तरह से ये वर्क करता है। व्यंजन वर्णों की संख्या थर्टी थ्री है, तैंतीस है। इन तैंतीस वर्णों के तीन प्रकार हैं, स्पर्श व्यंजन जो ट्वेंटी फाइव है, और अंतस्थ व्यंजन फोर, उष्म व्यंजन फोर, इस तरह से और ट्वेंटी फाइव और फोर ट्वेंटी नाइन हो गया, और फिर फोर थर्टी थ्री हो गया। स्पर्श व्यंजन ये कंठ, तालु, मूर्धा, दंत एवं ओष्ठ स्थानों से बोले जाते हैं। ये पच्चीस हैं। इनके पांच वर्ग हैं, अक्षतरा, ज्ञा, ड़, ढ। इनमें शुरू के तीन संयुक्त व्यंजन हैं, ढ़ और ढ नए व्यंजन हैं। स्पर्श व्यंजन के पांच वर्ग कौन कौन हैं? अब यहाँ पे टीचर बोल रहा है कि स्पर्श व्यंजन के पांच वर्ग कौन कौन हैं, कोई बताओ। तो कोई बच्चा ने बतलाया कि क, ख, अंगा ये जो है ये कवर्ग कहलाता है या कवर्ग है। ममता ने बताया बिल्कुल ठीक, कवर्ग का उच्चारण कंठ से होता है। अब कौन सा उच्चारण कहाँ से होता है ये टीचर बतला रहा है यहाँ पे। च अच्छा कोई बतलाया, या चवर्ग है, च अच्छा जो है वो चवर्ग हो गया। उषा ने बताया, उषा ने कहा तो इस चवर्ग का उच्चारण तालु से होता है। पहले कंठ हो गया, फिर तालु हो गया, फिर टवर्ग, टवर्ग ट आता है तो यह टवर्ग है, श्री राम ने बताया। तो इसका उच्चारण मूर्धा, जिसको हम लोग इसे याद रखने के लिए क्या कर सकते हैं, इसे मूर्धन्ना हम लोग को पढ़ाया जा, पढ़ाया जाता है इसको मूर्धन्ना, तो इसे हम लोग याद रख सकते हैं मूर्धा, इसका उच्चारण स्थान मूर्धा होता है, इसीलिए मूर्धन्ना बोला जाता है। तवर्ग हो गया, तथा तवर्ग भरतलाल ने कहा, तो त्वर्ग का उच्चारण दांत से होता है, बोलते समय जीभ दांतों से सटती है। आप इसको बोलकर भी देख सकते हैं, आप बिना जीभ दांतों में सटाई इसे बोल नहीं सकते हैं तथा। उसके बाद पफा हो गया, यह पवर्ग है। लखनलाल ने बताया इस पवर्ग का उच्चारण ओष्ठ से होता है। टीचर बतला रहा है कि ओष्ठ ओठ के बिना यह उच्चारण नहीं किया जा सकता, ऊपर नीचे के ओठों के स्पर्श से बोले जाते हैं। जब तक ओठ हम सटाएंगे नहीं तब तक हम पफा नहीं बोल सकते। संयुक्त व्यंजन का क्या अर्थ है, भरतलाल ने पूछा।
जब दो या अधिक व्यंजनों के बीच में स्वर नहीं रहता तब उन्हें संयोगी या संयुक्त व्यंजन कहते हैं। ये बहुधा मिल मिलाकर लिखे जाते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं हम लोग तीन चार होना चाहिए इसमें, चा त्रा ज्ञान और सरा भी होता है। ये तो वर्णमाला में शामिल है, पर संयुक्त व्यंजनों से शब्द बनते रहते हैं, अलग अलग शब्द बनते हैं। जैसे यहाँ पे कंठ, इसमें ये न की मात्रा मूर्धन्ना जो है वो आधा लगा हुआ है, कंठ हो गया, कक्का पक्का, इस तरह से बतलाया जा रहा है। क्या अंग या मूर्धन्ना न और म के बदले अनुस्वार दिया जा सकता है? आभा ने पूछा। कोई बच्चा पूछ रहा है, क्या बतला रहे हैं? हाँ, कवर्ग, चवर्ग, टवर्ग, तवर्ग, पवर्ग और पवर्ग के अंतिम अक्षर अंगा, या, न न और म है। जब ये अपने वर्ग के व्यंजनों से मिलते हैं तो इनके बदले अनुस्वार अपने पहले के वर्ण के ऊपर आ सकता है। एक आध उदाहरण, उदाहरण जो है यहाँ पे दिया गया है। ममता ने अनुरोध किया, गंगा, आप देख रहे हैं अंगा का यहाँ पे यूज हुआ है, उपयोग हुआ है। गंगा, जो गंगा की ऐसे लिखा जाता है या ऐसे भी लिख सकते हैं। चंचल, आप ऐसे लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं। इसके जगह पे, यहाँ की जगह पे ये बिंदु यूज हुआ है जिसको अनुस्वार बोला जाता है। पंडित, यहाँ पे दंड, इस तरह का एग्जाम्पल दिया हुआ है। अब तो समझ में आ गया होगा, आचार्य जी ने पूछा। सबने उत्तर दिया जी हाँ। एक और ज़रूरी बात को जानना है, व्यंजनों के साथ सब स्वरों में मिलाप को बारह खड़ी कहते हैं। सभी इसका अभ्यास कर चुके हैं, याद कर लें। हम लोग इसको L K G U K G class में ही पढ़ते हैं, का कमेकर का कमेर से की, इस तरह का आप लोग देख रहे हैं। री का उपयोग कैसे होता है, उषा ने पूछा, क्योंकि री अक्सर हम लोग नहीं देखते हैं तो री का उपयोग होता है। यहाँ पे देखिए संस्कृत भाषा में इसका उपयोग अधिक होता है, जैसे ऋषि, कृपा, घृणा, तृण, नृप आदि। और यह भी जान लेना आवश्यक है, ये जो स्वर वर्ण यहाँ दिया हुआ है तो इसके बारे में बतला रहा है कि इसके व्यंजनों में मिलने से इसके रूप चिन्ह बदल जाते हैं। जैसे यहाँ पे इस तरह से दिया हुआ है तो इसका चिन्ह जो है वो यहाँ पे बदल जा रहा है। लिखावट, लिपि में इसके अपने चिन्ह होते हैं, जैसे कि आ में कर आ है तो उसके लिए सिर्फ आकार लगेगा। हरसही हो गया तो हरसही का इस तरह से चिन्ह देना है, दीर्घई हो गया तो इधर से चिन्ह देना है, हरसऊ नीचे में, दुर्गाऊ फिर नीचे में। इस तरह से आप लोग इसको देख सकते हैं और आप लोग इसको यूज भी करते हैं। तो ये चैप्टर समाप्त हो गया है और यहाँ पे उसके कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें, वर्ण किसे कहते हैं, और इस तरह से यहाँ चार क्वेश्चन दिया हुआ है और यहाँ सही गलत करने के लिए दिया गया है। आप इसको देख लें यहाँ पे, क्योंकि मैं इसका इसका आंसर नहीं देने वाला हूँ टू का, क्योंकि इसका आंसर यहाँ दिया हुआ है, ये कम्प्लीटली सही है, तो इसको आप बना लेंगे। इसमें इस तरह के पांच शब्द आप बनाकर नीचे लिखें। देख रहे हैं जैसे गंगा, चंचल, खंड, तंतु, इस तरह का दिया हुआ है। तो इसका मैं पांच शब्द आप लोगों को दे दूंगा। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ।
यह है चैप्टर 2 का क्वेश्चन आंसर। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दें। वर्ण किसे कहते हैं? वर्ण उस मूल ध्वनि को कहते हैं जिसके खंड या टुकड़े नहीं किए जा सकते, जैसे क, प, ज, अ, ए इत्यादि।
स्वर वर्ण किसे कहते हैं? जो वर्ण स्वतंत्र रूप से बोले जाते हैं उसे स्वर वर्ण कहते हैं, जैसे अ, आ, ए, ऐ इत्यादि। व्यंजन वर्ण किसे कहते हैं? जो वर्ण स्वर वर्ण के सहायता से बोले जाते हैं उसे व्यंजन वर्ण कहते हैं, जैसे क, म, ल, ज, ग इत्यादि। यहाँ पे ध्यान दीजिए कि यहाँ सभी लेटर में हलंत लगा हुआ है। बारह खड़ी किसे कहते हैं? उदाहरण के साथ बताएं। व्यंजनों के साथ सब स्वरों में मिलाप को बारह खड़ी कहते हैं, जैसे क, क प्लस यम एकर अ इक्वल टू बराबर कम एकर का, क प्लस हरसई बराबर कम हरसई की, क प्लस दुर्गई बराबर कम दुर्गई की इत्यादि। तीन नंबर में पंचमाक्षर के पांच उदाहरण इस प्रकार हैं। पंख, पंच, पंख को इस प्रकार लिख सकते हैं, पंख, पंच, पंच को इस प्रकार लिख सकते हैं, दंड, दंड को इस प्रकार से लिख सकते हैं, दंत, दंत इस प्रकार से लिख सकते हैं, लंब, लंब में अधमा लगा हुआ है, इस प्रकार से हम लोग लिख सकते हैं। और यहाँ पे यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर हमारे इस वीडियो से आपको थोड़ा भी मदद मिलता है तो हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग अगली वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।